Hello friends, welcome to innovative classes. Friends, आज हम लोग क्लास टेंथ का जो मैथ में चैप्टर फोर है quadratic equation द्विघात समीकरण, वो पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दे। तो चलिए अब हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, ये द्विघात समीकरण होता क्या है, द्विघात जो quadratic equation है वो क्या होता है। तो आप लोग बहुपद पढ़ चुके हैं, बहुपद के प्रकार भी पढ़ चुके हैं, पॉलिनोमियल का टाइप, उसमें एक था लीनियर, एक था क्वाड्रेटिक, फिर था क्यूबिक, ये आप लोग पढ़ चुके हैं। रैखिक बहुपद या रैखिक समीकरण, एक द्विघात समीकरण और त्रिघात समीकरण, जिसमें पावर वन होता है, जैसे x plus y equal to six, यहाँ पावर में वन है, ये रैखिक कहलाता है। और अगर पावर टू आ जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं द्विघात समीकरण। ठीक है, तो हम लोग द्विघात समीकरण इस चैप्टर में ये जो quadratic equation है इसी को पढ़ने वाले हैं। ठीक है, और जब पावर थ्री रह जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, त्रिघात समीकरण। ठीक है, तो ये आप लोग समझ गए, ये रैखिक होता है, द्विघात होता है, और जब पावर थ्री वाला होता है तो त्रिघात कहलाता है। तो हम लोग इस चैप्टर में स्पेशल quadratic equation द्विघात समीकरण पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो इसको हम इरेज कर दे रहे हैं। अब हम लोग एक्सरसाइज सीधे स्टार्ट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, एक्सरसाइज जो 4.1 है इसका पहला नंबर का क्वेश्चन है, check whether the following are quadratic equation. ठीक है, जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात समीकरण है या नहीं। ठीक है, जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसको बताना है कि द्विघात समीकरण है या नहीं। द्विघात समीकरण क्या होता है अभी हम आप लोग को बता दिए, जब पावर टू होता है तो उसको द्विघात समीकरण कहते हैं वेरिएबल में। ठीक है, एक्स जो चर होता है यानी एक्स वाई जो रहता है उसमें पावर टू होना चाहिए, कोई नंबर में टू है तो उसको हम लोग नहीं बोलेंगे द्विघात। ठीक है, ठीक है, तो इसका पहला नंबर का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर इक्वल टू है टू और एक्स माइनस वन। ये पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट है। इसमें हम लोग को क्या करना है, इसको चेक करके बताना है कि ये जो है ये द्विघात समीकरण है या नहीं, quadratic equation है और नॉट. तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे।
देखिए यहाँ पे a plus B का होल स्क्वायर है, इसको हम लोग a plus B का होल स्क्वायर कर रहे हैं। A का square means x square plus two a b होता है, आप लोग पढ़े हैं ना formula, x a plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus two a b plus b square. तो हम ए स्क्वायर कर दिए, अब क्या होगा टू ए बी, तो टू इंटू ए, ए के जगह एक्स है और बी के जगह वन है, टू ए बी हो गया प्लस बी का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर हो गया, इक्वल टू इधर देखिए टू से एक्स का भी मल्टीप्लाई होगा, टू से वन का भी, तो यहाँ पे टू एक्स हो जाएगा और माइनस में टू वन जा टू। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे टू और एक्स और वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स होगा प्लस वन का स्क्वायर वन होगा, equal to two x minus two, x square plus two x minus two x plus one. देखिए इस टू एक्स को इस साइड ले आए, माइनस हो गया, यहाँ प्लस वन था और ये माइनस टू इधर आएगा तो प्लस टू हो जाएगा इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस, यहाँ पे देखिए दोनों कैंसिल हो जाएगा, प्लस माइनस में यहाँ वन और two three plus three equal to zero. तो अब देखिए ये पावर टू के रूप में आ गया सॉल्व करने के बाद, यानी ये द्विघात समीकरण है। यहाँ पे लास्ट में क्या लिख देना है, अतः यह द्विघात समीकरण है, therefore it is a quadratic equation. Last में लिख देना है therefore it is a quadratic, quadratic equation, जो क्वेश्चन में बोला गया है, ठीक है। इसलिए या अतः यह एक द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण है, इस तरह से लिखना है, ठीक है। अगर नहीं रहेगा तो नहीं लिख देंगे, जैसे पावर टू में नहीं आएगा। तो ये आप लोग नोट कर लीजिए, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर वन का थ्री नंबर लेते हैं, ठीक है, यहीं पे बना देते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए क्या है, इसमें क्वेश्चन है एक्स माइनस टू और x plus one, x plus one है और equal to x minus one और फिर एक्स प्लस थ्री। ये क्वेश्चन है। अब इसको चेक करना है कि क्या ये quadratic equation है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए इस तरह जब रहता है इसका मतलब क्या होता है, एक बार इस x का इन दोनों से मल्टीप्लाई करना है, एक बार माइनस टू का इन दोनों से मल्टीप्लाई करना है। उसी तरह यहाँ भी x का इन दोनों से मल्टीप्लाई, वो माइनस वन का फिर इन दोनों से मल्टीप्लाई। तो इसको लिखेंगे कैसे हम लोग, इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है।
X का मल्टीप्लाई किससे करना है, इन दोनों से, यानी x प्लस वन से, ऐसे लिख सकते हैं। और माइनस टू का फिर मल्टीप्लाई करना है किससे, इन दोनों से, x प्लस वन, इस तरीके से लिख सकते हैं। इक्वल टू x का फिर से मल्टीप्लाई, इस x का मल्टीप्लाई इन दोनों से, x प्लस थ्री ऐसे लिख देंगे। और x का मल्टीप्लाई किसके साथ, माइनस वन का मल्टीप्लाई किसके साथ करना है, x प्लस थ्री के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, x का x से मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर और x का वन से मल्टीप्लाई x हो जाएगा। फिर माइनस टू से जब x को गुना करेंगे तो माइनस टू एक्स और माइनस टू से वन का गुना तो माइनस टू इक्वल टू यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर, फिर x से थ्री का करेंगे तो थ्री एक्स, फिर यहाँ पे माइनस वन से करेंगे तो माइनस एक्स, माइनस वन का थ्री से मल्टीप्लाई माइनस थ्री। अब क्या करेंगे, सारे को इस साइड ले आएंगे, ठीक है। एक्स स्क्वायर ये सबको लिख सकते हैं, या फिर अगर एक्स स्क्वायर इस साइड है तो इसको भी हम लोग इस साइड ले आएंगे। यहाँ एक्स स्क्वायर है इस साइड आएगा माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर यहाँ पे प्लस एक्स है, फिर माइनस टू एक्स है, फिर यहाँ पे थ्री एक्स जो इस साइड उस साइड है उसको इस साइड लाएंगे तो माइनस में थ्री एक्स होगा, और ये जो माइनस का एक्स है इस साइड आएगा तो प्लस एक्स। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाले को एक साथ, सिर्फ एक्स जो है उसको एक साथ, और जो नंबर है अकेले माइनस टू, और ये जो माइनस थ्री है इस साइड आएगा तो प्लस थ्री हो जाएगा। देखिए एक्स स्क्वायर वाले एक साथ, एक्स वाले एक साथ और नंबर को एक साथ। अब इक्वल टू के उस पार कुछ नहीं बचा तो इक्वल टू जीरो बच गया। अब देखिए ये दोनों सेम है और प्लस माइनस में है, एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर घट जाएगा यानी यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए एक्स है minus two x minus three x फिर एक्स, यहाँ पे कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, तो देखिए यहाँ पे वन है, यहाँ पे एक्स से पहले क्या है वन है ना, तो one minus two minus one हो गया, माइनस वन और माइनस थ्री माइनस फोर हो गया, और माइनस फोर और वन माइनस में थ्री आएगा, और एक्स वाला है तो एक्स भी आ जाएगा साथ में, और यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू और प्लस थ्री प्लस में वन हो जाएगा इक्वल टू जीरो। अब देखिए क्या यहाँ पे जो पावर है वो टू आया है, नहीं आया है, तो यह द्विघात समीकरण नहीं है। आप लोग को बस यही लिखना है कि it is not a quadratic equation, यह द्विघात समीकरण नहीं है क्योंकि यहाँ पावर टू। देखिए द्विघात समीकरण कैसे होता है, ए एक्स स्क्वायर, ठीक है, A x square plus B x plus C equal to zero, इस फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। कोई नंबर रहेगा उसके बाद एक्स स्क्वायर होना चाहिए, फिर कोई नंबर रह के बी एक्स होता है, मतलब यहाँ कोई नंबर रहेगा जैसे मान लेते हैं टू एक्स है, फिर प्लस कोई नंबर रहेगा और इक्वल टू जीरो। तो ये फॉर्म है quadratic equation यानी द्विघात समीकरण का, ठीक है। तो ये समझ गए। एक क्वेश्चन और हम लोग सॉल्व करते हैं इसका।
अब क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर वन का एट, ठीक है। इसमें क्या है, x cube minus four x square minus x plus one और इक्वल टू है एक्स माइनस टू का होल क्यूब, ठीक है। अब इसको बताना है कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इस साइड तो ये पहले से सॉल्व है, इस साइड हम लोग को कुछ नहीं करना है, ठीक है। इस साइड तो कुछ नहीं करना है, लेकिन इस साइड ए माइनस बी का whole cube, a minus b का होल क्यूब आ गया। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है ए क्यूब माइनस में three A square B plus में थ्री ए बी स्क्वायर और माइनस में बी का क्यूब, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। अब अगर इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, इसको इस फॉर्मूला का यूज करके, तो क्या आएगा, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ए माइनस बी का होल क्यूब करना है। तो अब देखिए यहाँ पे ए हो गया एक्स, ए का क्यूब यानी एक्स का cube minus three A square B, three into A यानी एक्स, एक्स का स्क्वायर इंटू बी, बी हो गया टू, फिर प्लस में three A B square, three A, A के जगह एक्स है और इंटू बी, बी के जगह टू है, टू का स्क्वायर और माइनस में बी का क्यूब, बी यानी कि टू, टू का क्यूब। अब यहाँ पे x cube minus four x square minus x plus one और इक्वल टू यहाँ एक्स क्यूब, ये माइनस थ्री टू जा माइनस में सिक्स हो जाएगा, सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर प्लस तीन दो, यहाँ पे देखिए दो का स्क्वायर चार और चार को तीन से गुना करेंगे तो बारह एक्स और फिर यहाँ पे हो जाएगा माइनस में टू का क्यूब एट। अब यहाँ पे हो जाएगा x cube minus four x square minus x plus one और इन सबको इस साइड लेके आते हैं, ठीक है। इससे पहले हम क्या किए थे कि एक्स क्यूब वाला को एक साथ लिखे थे, फिर एक्स स्क्वायर वाला को एक साथ, वही कर देते हैं, वैसे ही लिख देते हैं, ठीक है। पहले एक्स क्यूब है और कहाँ पे एक्स क्यूब है, यहाँ पे। अब इसको इस साइड लाना होगा, इक्वल के उस पार में, इस पार लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा एक्स क्यूब, ठीक है। माइनस में है फोर एक्स स्क्वायर और फोर एक्स एक्स स्क्वायर यहाँ पे माइनस में सिक्स है, तो इस साइड आएगा तो प्लस में हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर। देखिए बराबर के इस पार और उस पार करेंगे तभी साइन बदलता है, ये नहीं कि अगर यहाँ वन है इसको हम यहाँ लेके आएंगे तो प्लस का वन माइनस वन होगा, नहीं होगा, क्योंकि ये इक्वल टू के लेफ्ट साइड में ही है, ठीक है, अगर राइट साइड में रहता और लेफ्ट साइड में लाते तब माइनस होता है। ठीक है, तो यहाँ सिक्स एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर वाला तो हो गया, अब सिर्फ एक्स वाला माइनस में है एक्स और इधर प्लस में ट्वेल्व एक्स है, ये इस साइड आएगा तो ये भी माइनस में हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, एक्स वाला हो गया। अब नंबर प्लस में वन है और ये माइनस का एट इस साइड आ रहा है तो प्लस का एट हो जाएगा, और इक्वल टू में ये सारे चीज़ को हम लोग इस साइड ले आए हैं तो इक्वल टू के बाद इधर क्या बचा, कुछ नहीं बचा, तो हम लोग जीरो लिखते हैं। ठीक है, अब देखिए ये x cube x cube cut जाएगा ना, प्लस माइनस में है। अब यहाँ माइनस में फोर एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्स, यहाँ टू आ जाएगा, two x square minus x minus बारह, यहाँ पे हो जाएगा माइनस तेरह एक्स, और यहाँ प्लस वन और प्लस एट यानी कि नाइन इक्वल टू जीरो। अब देखिए यहाँ पावर टू के रूप में आ चुका है, अतः यह द्विघात समीकरण यानी क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल है, तो वो आप लोग को लिख देना है कि अतः यह एक द्विघात समीकरण है। इंग्लिश में लिखिएगा तो therefore it is a quadratic equation. ये समझ में आ गया। अब आगे जो क्वेश्चन नंबर टू में वर्ड प्रॉब्लम से, उससे हम लोग को क्या करना है कि ये quadratic equation इस टाइप का निकालना है। ठीक है, इसको अब हम इरेज कर दे रहे हैं। अब क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे exercise 4.1 का। अब क्वेश्चन नंबर टू में देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या करना है कि represent the following situation in the form of quadratic equation. निम्न स्थितियों को द्विघात समीकरणों के रूप में निरूपित कीजिए। जो भी क्वेश्चन दिया हुआ है उसको क्या करना है, quadratic equation बनाना है। ठीक है, पहला क्वेश्चन है the area of a rectangular plot is 528 metre square, the length of the plot is one more than twice its breadth, we need to find the length and breadth of the plot. एक आयताकार भूखंड है, उसका क्षेत्रफल है 528 मीटर स्क्वायर। ठीक है, क्षेत्र की लंबाई चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक है, हमें भूखंड की लंबाई ज्ञात करनी है। ठीक है, एक रेक्टेंगुलर प्लॉट दिया हुआ है, मान लेते हैं इस तरह का एक रेक्टेंगुलर, ठीक है, ये एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है। ठीक है, ये रेक्टेंगल है, तो इस रेक्टेंगल में क्या बोला जा रहा है कि इसका जो लेंथ है, इसका जो लंबाई है, चौड़ाई का दो गुना से एक अधिक है। ठीक है, ट्वाइस का, इसका ब्रेथ का ट्वाइस में एक और ज़्यादा है, वन मोर है। ठीक है, क्वेश्चन में बोल रहा है ना कि the length of the plot is one more than twice its breadth. ठीक है, जो लेंथ है, जो लंबाई है, ये चौड़ाई से इसके दो गुने से एक अधिक है। तो देखिए इन दोनों में से हम लोग x किसको मानेंगे, लंबाई जो है वो चौड़ाई से दो गुना करके एक ज़्यादा करना है ना, मतलब चौड़ाई जो भी चीज़ रहेगा उसको हम लोग दो गुना करेंगे पहले। जैसे मान लेते हैं अगर पाँच है तो ये लंबाई क्या हो जाएगा, उसका दो गुना करेंगे तो दस और एक और ज़्यादा यानी ग्यारह होगा। तो अभी तो यहाँ हम लोग को फाइव पता है नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको एक्स मान लेंगे, ब्रेथ को एक्स मानेंगे, तो लेंथ क्या निकलेगा, इसका डबल टू एक्स और उसमें प्लस वन ये निकलेगा, ठीक है। तो यही हम लोग क्या करेंगे, लेंथ और ब्रेथ इसी को मानेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, माना, माना क्षेत्रफल, माना जो आयताकार भूखंड है, ठीक है, माना भूखंड की, माना भूखंड की चौड़ाई, चौड़ाई को ही हम लोग एक्स मानेंगे, एक्स मीटर मान लेते हैं चौड़ाई है, तथा भूखंड की लंबाई, लंबाई कितना होगा, तो वहां पे देखिए लिख दिए टू एक्स प्लस वन, क्योंकि जो ब्रेथ है उससे दो गुना करके एक ज़्यादा करना है, इतना मीटर, ठीक है। अगर इंग्लिश में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, लेट या सपोज लिख सकते हैं, let breadth, breadth of plot, plot का ब्रेथ हम लोग मान लेते हैं x metre and length, length of the plot, ठीक है, इक्वल टू क्या हो जाएगा, length two x plus one होगा, क्योंकि उसका ब्रेथ से दो गुना से एक ज़्यादा है। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इस प्लॉट का एरिया जो है वो कितना है, 528 मीटर स्क्वायर इसका एरिया, इसका क्षेत्रफल दिया हुआ है। तो हम लोग क्या जानते हैं, आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल बराबर 528 दिया हुआ है, ठीक है। इसको अगर इंग्लिश में लिखेंगे इसी चीज़ को तो क्या लिखेंगे, area of rectangle, area of rectangle equal to क्या लिखेंगे, 528। हिंदी वाले हिंदी वाला, इंग्लिश वाले इंग्लिश वाला लिखेगा लाइन। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, length into length into breadth, लंबाई गुना चौड़ाई होता है आयत का क्षेत्रफल, और जो 528 दिया हुआ है। अब लंबाई कितना है, टू एक्स प्लस वन है, और इसको गुना करना है ब्रेथ से यानी एक्स से, तो इक्वल टू 528। अब यहाँ जब हम लोग एक्स से टू एक्स को गुना करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स से फिर वन को जब करेंगे तो एक्स आएगा, और इस 528 को इस साइड ले आएंगे तो minus two minus five two eight हो जाएगा, प्लस वाला इस साइड आ गया, और इक्वल टू में क्या बचा, जीरो। अब देखिए ये हो गया quadratic equation, द्विघात समीकरण हो गया, इसी के रूप में तो लाना था, ये हो गया आंसर हम लोग का, ठीक है। ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टू का टू नंबर, ठीक है, इसमें क्या बोल रहा है, the product of two consecutive positive integer is 306, we need to find the integers. ठीक है, दो लगातार धनात्मक पूर्णांक है उनका गुणनफल, ठीक है, दो लगातार या दो क्रमागत बोल सकते हैं, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306 है, हमें पूर्णांक ज्ञात करने हैं। दो लगातार है, ठीक है, लगातार का मतलब क्या है, जैसे हम लोग गिनती लिखते हैं टू थ्री फोर इस तरह लिखते हैं ना, ये लगातार हुए, ठीक है, लगातार धनात्मक यानी पॉजिटिव वाले। तो देखिए क्या करने से आता है, इसमें प्लस एक किए, फिर प्लस एक किए, फिर प्लस एक करेंगे तो आगे बढ़ता जाएगा। तो लगातार में क्या होता है, एक बढ़ता है, ठीक है। तो हम लोग वही लिखेंगे, माना पहला पूर्णांक, माना पहला पूर्णांक इक्वल टू एक्स, मान लेते फर्स्ट वाला जो है एक्स है, तो इसके बाद वाला सेकंड वाला क्या होगा, तथा दूसरा पूर्णांक, दूसरा पूर्णांक क्या होगा, तो इससे एक ज़्यादा, दो के बाद क्या आएगा तीन, इससे एक ज़्यादा, तीन के बाद क्या आता है चार, उससे एक ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ दूसरा वाला क्या होगा, इससे एक ज़्यादा, तो एक ज़्यादा एक अधिक कैसे करते हैं, प्लस वन करके, ठीक है। अगर इंग्लिश में लिखेंगे तो let first integer, first integer equal to x and second integer, जो सेकेंड इंटीजर है वो क्या रहेगा, एक्स प्लस वन रहेगा। इस तरह लिख देना हिंदी और इंग्लिश में। अब हम लोग को क्या बोल रहा है कि इन दोनों का गुणनफल, दो लगातार पूर्णांकों का गुणनफल क्या है, कितना दिया हुआ है गुणनफल, 306 दिया हुआ है, ठीक है, 306 गिवन है। तो अगर हम लोग x को पहला वाला का गुणा कर रहे हैं सेकेंड वाला से, इन दोनों को गुणा कर रहे हैं, ब्रैकेट दे दिए, इसका मतलब यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, इक्वल टू कितना आएगा 306, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, x का गुना x से एक्स स्क्वायर, x का गुना वन से x हो गया, और ये 306 को इधर ले आएंगे तो घटा में 306 हो गया द्विघात समीकरण, यही लाना था, आंसर हो गया यही वाला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है friend, Rohan mother is 26 years old than him, ठीक है, रोहन की माँ जो है उससे 26 साल बड़ी है। The product of their ages 3 years from now, अभी से 3 साल बाद उनका जो एज होगा, उनका प्रोडक्ट यानी उनका गुणा will be three sixty, तीन सौ साठ हो जाएगा। तो we would like to find Rohan's present age, हम लोग को रोहन का प्रेजेंट एज ज्ञात करना है, ठीक है। हिंदी में आप लोग एक बार देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, रोहन की माँ उससे छब्बीस छब्बीस वर्ष बड़ी है, उनकी आयु का गुणनफल अब से तीन वर्ष पश्चात तीन सौ साठ हो जाएगी, ठीक है। रोहन की माँ जो है रोहन से छब्बीस साल बड़ी है, तो रोहन का जो भी एज रहेगा, जो भी उम्र है, उनकी माँ जो है उसकी माँ उससे 26 साल बड़ी होगी। तो हम लोग एक्स किसको मानेंगे, रोहन का जो एज है उसी को एक्स मानेंगे। माना माना रोहन की आयु यानी वर्तमान आयु, ठीक है। यहाँ पे हम लोग को क्या लिखा है, वर्तमान आयु ना, वर्तमान आयु मान लेते हैं कि अभी जो एज है वर्तमान आयु इक्वल टू एक्स वर्ष, ठीक है। मान लेते हैं कि वो एक्स साल का है। अगर इंग्लिश में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, let Rohan's let Rohan's present age be X years. मान लेते हैं कि वो एक्स साल का है, तो उसकी माँ का एज क्या होगा, तथा उसकी माँ की वर्तमान आयु, माँ की वर्तमान आयु, माँ अभी कितने साल की है, तो रोहन जितने भी साल का है उससे 26 साल बड़ी है, तो रोहन एक्स साल का है, इसमें हम लोग 26 जोड़ देंगे तो इतने वर्ष की उसकी माँ है, ठीक है। और यहाँ पर लिखेंगे इंग्लिश में एंड हिज मदर्स एज या प्रेजेंट एज क्या हो जाएगा, एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स। समझ में आ रहा है आप लोग को? अब तो ये हो गया उनका अभी का एज। तीन साल के बाद क्या होगा, तो तीन साल के बाद रोहन भी तीन साल बड़ा हो जाएगा और उसकी माँ जो है वो भी तो तीन साल बड़ी हो जाएगी। तो अब देखिए तीन साल के बाद क्या करना है, तो उनका गुणना करना है। अब देखिए तीन साल बाद, ठीक है, तीन वर्ष, तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष के बाद क्या होने वाला है, थ्री इयर्स लेटर क्या होने वाला है, तीन साल के बाद क्या होने वाला है, तो ये दोनों तीन तीन साल बड़े हो जाएंगे और उस समय उन दोनों का एज को अगर गुणना करते हैं, प्रोडक्ट करते हैं, जैसे ये हो गया रोहन का एज अभी का, इसमें तीन जोड़ दिए तो तीन साल बाद का एज हो जाएगा ये एज, और इनकी माँ का, इसकी माँ का जो एज है वो भी तो तीन साल बड़ा हो जाएगा।
उनका भी एज बढ़ेगा। तो इन दोनों को जब गुणा करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे क्वेश्चन में बता दिया है कितना आने वाला है, 360 आने वाला है, ठीक है, 360। अभी इसके बाद तो सेम लिखेगा, ठीक है, इसके बाद से सेम यही चीज़ लिखना है, यहाँ भी वही चीज़ लिखना है। तो अब यहाँ देखिए एक्स प्लस थ्री, यहाँ पे समझ में आया ना, ये रोहन का एज है तीन साल के बाद, ये उसकी माँ का एज है तीन साल के बाद। अभी एक्स प्लस छब्बीस है, तीन साल बाद तीन और बड़ी हो जाएगी, एक्स प्लस यहाँ पे हो गया ट्वेंटी नाइन और इक्वल टू थ्री सिक्सटी। अब यहाँ पे देखिए एक्स से दोनों का मल्टीप्लाई करना होगा, एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन का और फिर प्लस थ्री से भी इन दोनों का, इस तरह से हो जाएगा। यहाँ गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, और प्लस में ट्वेंटी नाइन एक्स और प्लस में यहाँ थ्री एक्स प्लस में ट्वेंटी नाइन को अगर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एट्टी सेवन, ठीक है। और देखिए ये 360 को इस साइड ले आते हैं, माइनस में 360 हो जाएगा, इक्वल टू जीरो हो गया। अब यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स वाले दो गो है, ट्वेंटी नाइन और थ्री थर्टी टू हो जाएगा, थर्टी टू एक्स और एट्टी सेवन और माइनस में ये है तो माइनस में आएगा क्योंकि ये बड़ा है। यहाँ पे दस में सात घटेगा तो थ्री, और यहाँ पे फिफ्टीन में एट घटेगा सेवन, और यहाँ पे टू हो गया two seventy three equal to zero. ये आ गया द्विघात समीकरण, ये हो गया आंसर, ठीक है। एक और क्वेश्चन लास्ट है, ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। लास्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है friends, a train travels a distance of 480 kilometre at a uniform speed, ठीक है। एक ट्रेन है जो 480 किलोमीटर, मान लेते हैं यहाँ से यहाँ का दूरी ट्रेन जा रहा है जो कितना दूर है, 480 किलोमीटर है, ठीक है। With uniform speed, speed same है, चेंज नहीं हो रहा है। If the speed has been 8 kilometre per hour less than it, then it would have taken 3 hours more to cover the same distance. अगर इसका जो स्पीड है ट्रेन का वो अगर 8 किलोमीटर प्रति घंटा का रफ्तार से कम रहता, जैसे अभी जो भी स्पीड है, जैसे मान लेते हैं कि 50 किलोमीटर प्रति घंटे का स्पीड से चल रहा है, और अगर ये आठ घंटा आठ किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, 8 किलोमीटर प्रति घंटा अगर ये धीमे रहता, यानी इसका स्पीड कितना रहता, 42 किलोमीटर पर आवर, तो इस समय जो ये पहुंचता तो ये कितने देर में पहुंचता, तीन घंटे ज़्यादा समय लेता, क्योंकि अगर स्पीड कम हो जाएगा तो लेट से पहुंचेगा ना, तो तीन घंटा ज़्यादा लगता है। तो अभी तो हम लोग को पता नहीं कि इसका एज, तो अभी तो हम लोग को पता नहीं कि ट्रेन किस स्पीड से चल रहा है, ये तो नहीं पता है ना, तो इसी को हम लोग एक्स मान लेंगे। माना ट्रेन की ट्रेन की चाल, माना ट्रेन या रेलगाड़ी, क्वेश्चन में जो भी दिया गया है, क्या दिया हुआ है, रेलगाड़ी लिखा हुआ है, तो रेलगाड़ी लिखते हैं। माना रेलगाड़ी की चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, मान लिए। Let speed of the train equal to x kilometre per hour, मान लेते हैं कि एक्स किलोमीटर के स्पीड से वो ट्रेन चल रही है, ठीक है। आप लोग एक फॉर्मूला जानते होंगे, टाइम इक्वल टू समय बराबर, समय बराबर क्या होता है, दूरी बट्टा चाल। टाइम इक्वल टू क्या होता है, time equal to distance by speed, ये फॉर्मूला होता है। अब हम लोग यहाँ पे टाइम निकालेंगे, दो केस दिया हुआ है ना, एक जब नॉर्मल स्पीड में चल रहा है तब, और एक जब उसका स्पीड कम रहता तो। तो देखिए समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बट्टा चाल। अगर इसी को हम लोग इंग्लिश में लिखेंगे तो time equal to distance by distance by speed, ये फॉर्मूला होता है। तो हम लोग दोनों केस का टाइम निकालेंगे, हम लोग टाइम वन निकाल रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट केस का। तो टाइम वन जो निकल रहा है तो डिस्टेंस कितना है, दूरी कितना है, ये है 480 किलोमीटर, दूरी तो उतना ही है दोनों बार 480, और बाय में स्पीड कितना का स्पीड में है, जब शुरू में उसका स्पीड कितना था, एक्स था, तो स्पीड ये हो गया। पहला बार में इसका जो टाइम लगेगा ये लगेगा। अगर हम लोग दूसरी स्थिति में निकालेंगे, सेकेंड जो सिचुएशन है उसमें टाइम टू अगर निकालते हैं तो वो क्या निकलेगा, तो देखिए दूरी तो वही है अभी भी 480 तो लिखेंगे, और बट्टा में चाल स्पीड, तो स्पीड बाद में क्या हो जाता था, अभी एक्स से अगर बोल रहा है कि अगर ये स्पीड इसका आठ किलोमीटर एट किलोमीटर पर आवर कम रहता, मतलब ये कम हो जाएगा एट, इसमें माइनस कर देंगे एट, ठीक है, तो ये स्पीड हो जाएगा। यानी यहाँ पे हम लोग स्पीड क्या लिखेंगे, एक्स माइनस एट।
ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? पहला स्थिति के लिए टाइम, ये दूसरा स्थिति जो दूसरा सिचुएशन है उसका टाइम। पहले स्पीड ये था x, बाद में स्पीड कम हो गया है ना, यानी x माइनस एट हो गया, जो भी स्पीड था वो x माइनस एट हो गया, मतलब एट कम हो गया। अब ये जो, अब इन दोनों टाइम में से ज़्यादा टाइम कौन होगा? टाइम टू, क्योंकि यहाँ स्पीड जो है वो धीम धीरे है ना, धीरे चल रहा है तो ज़्यादा समय लगेगा, यानी कि टाइम टू जो निकलने वाला है वो ज़्यादा रहेगा। ये तीन घंटा ज़्यादा है, ये तीन घंटा कम है, मतलब इस समय से अगर इस समय को घटाया जाए तो थ्री बचेगा। ठीक है, इधर हम थोड़ा सा इरेज कर दे रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग टाइम टू से टाइम वन को घटाएंगे तो क्या आएगा? तीन घंटा आएगा। ठीक है, क्योंकि ये तीन घंटा ज़्यादा लग रहा है। ठीक है, क्वेश्चन में बोला हुआ है ना कि तीन घंटे अधिक लेती है। ठीक है, अब देखिए टाइम टू क्या निकला था, चार सौ अस्सी बाई में एक्स माइनस एट, और इसमें अगर घटाएंगे हम लोग टाइम वन को, यानी कि चार सौ अस्सी बाई एक्स इक्वल टू क्या आएगा, थ्री। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको यहाँ पे हम लोग एलसीएम लेंगे, एक्स और एक्स माइनस एट इस तरह से हो जाएगा। अब यहाँ एक्स माइनस एट से एक्स माइनस एट कट जाएगा तो एक्स बचेगा, एक्स का इससे मल्टीप्लाई फोर हंड्रेड एट्टी एक्स, फिर माइनस, और यहाँ एक्स से एक्स कटेगा तो एक्स माइनस एट बचेगा, एक्स माइनस एट का इससे गुना जब करेंगे तो कितना आ जाएगा, ऐसे एक बार लिख देते हैं एक्स माइनस एट इस तरह से। ठीक है, अब देखिए चार सौ अस्सी एक्स, अब यहाँ माइनस चार सौ अस्सी से एक्स का गुना करेंगे तो माइनस में चार सौ अस्सी एक्स और यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इसको जब हम लोग चार सौ अस्सी को आठ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू और सिक्स थर्टी एट हो जाएगा और एक जीरो। ठीक है, और बाय में यहाँ पे देखिए आप गुना कर देते हैं, एक्स का एक्स से गुना एक्स स्क्वायर और यहाँ माइनस एट एक्स और इक्वल टू इधर क्या बचा है, थ्री। अब देखिए चार सौ अस्सी से चार सौ अस्सी सेम है, प्लस माइनस कट गया। अब यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए थ्री एट फोर जीरो ऊपर में बचा है, नीचे क्या बचा है, x square minus eight x बचा है और इक्वल टू में थ्री है। यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई जब कर देंगे इस थ्री से इसका नीचे वाला का गुना, देखिए यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई आप लोग इस तरह पढ़े होंगे, ऊपर वाले का नीचे वाले से गुना, इधर ऊपर वाले का इधर के नीचे वाले से गुना। तो पहले हम लोग एक्स स्क्वायर वाला का करते हैं। इस तीन से जब इसका गुना करेंगे तो इन दोनों का गुना होगा, तीन से एक्स स्क्वायर का गुना थ्री एक्स स्क्वायर और थ्री से माइनस एट एक्स का गुना तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर एक्स, और इसका जब इससे गुना ये इक्वल टू के उस पार लिखाएगा थ्री एट फोर जीरो। अब अगर हम लोग यहाँ पे three x square minus twenty four x और इसको इस साइड ले आएंगे तो माइनस में हो जाएगा three eight four zero equal to zero. ये हो गया quadratic equation, ठीक है। तो ये हो गया आंसर, ठीक है। अगर बुक में ऐसा आंसर नहीं दिया हुआ है तो यहाँ पे क्या किया गया होगा, थ्री कॉमन लिया गया होगा। थ्री कॉमन ले सकते हैं हम लोग, जैसे एक्स स्क्वायर यहाँ थ्री निकल गया, यहाँ पे ट्वेंटी फोर आएगा एट बार में, ठीक है, और यहाँ पे माइनस थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और जीरो इक्वल टू जीरो, और इस थ्री को उधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, x square minus eight x minus one two eight zero equal to zero by three. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो, यानी या तो ये इक्वेशन आंसर लिखा हुआ होगा या फिर ये वाला लिखा होगा जहाँ हम आंसर लिखे हैं, ठीक है। अगर थ्री कॉमन नहीं लिया गया होगा तो यही वाला आंसर होगा और थ्री कॉमन ले लिया जाएगा तो ये आंसर होगा, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट। तो ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दे, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। Thank you.